अब हमने सात बच्चे भेजे साहब, हंड्रेड परसेंट सफल, यानी सात बच्चे मेरे परिवार के गए और वहाँ सफलता मिली।
माइक देना चाहूंगा हमारे राजवीर जी को, जिन्होंने इन सबको जोड़ा मेरे साथ। राजवीर जी, तब से लेके आज तक यात्रा पूरी बताएं और ऑलमोस्ट कितने बेटे बेटियां आपके जिनको आप जानते हो वो सिलेक्ट हो चुके। प्लीज आपका स्पीच बड़ा मोटिवेशन रहेगा उन लोगों के लिए जो हेजिटेट होते हैं, थोड़े झिझकते हैं कि घर से बाहर कैसे भेजें, क्या होगा, कैसे होगा। प्लीज एक बार तो ताली बजाएं राजवीर जी।
जय CLC बॉस। सर्वप्रथम मैं 2012 में मेरे बड़े बेटे को टेंथ करा के मैं लेके गया, जो आज CLC का कैंपस है उसमें बी बिल्डिंग के नाम से जाना जाता है अब वो कैंपस। मैं वहाँ गया तो एक अपने हाजीपुर के विकास जी हैं, सेठों का लड़का था, उसकी फ़ोटो लगी हुई थी और वो शायद आज आईएएस हैं। तो मैंने वहाँ देखा प्रेरणा, वहाँ सोफे पे जो मैं बैठा रिसेप्शन पे, तो मैंने सबसे पहली चीज़ जो वहाँ CLC में नोट की कि वहाँ बच्चे आ रहे थे और एक CLC के डायरेक्टर से ऐसे आत्मीयता से जा रहे थे, उनके कोई रोकने वाला नहीं था। मैंने सोचा अपने मन में कि बंदे में दम तो है, क्योंकि मैं भी एक टीचर था, एक बारीक नज़र से देख रहा था कि बंदे में दम तो है। वहाँ साहब जाके मैंने देखा बच्चे एक दो बाहर निकल के आए। मैंने पूछा बेटा कैसा नेचर है सर का? उसने कहा बच्चों ने कि सर तो हमको पता ही नहीं लगता, इतना कोऑपरेट करते, एक एक चीज़ पूछते हैं। मैंने साहब जाके फॉर्म लिया, फॉर्म भर दिया। मेरे बड़े वाले बेटे को मैं वहाँ छोड़ ही आया बोस के यहाँ हॉस्टल में। मुरारी लाल जी वार्डन थे, बी बिल्डिंग के पास इंग्लिश मीडियम हॉस्टल था वो।
इंग्लिश मीडियम,
टेंथ के बाद इलेवेंथ ट्वेल्थ, और वो बच्चा मेरा N I T C S computer science से अगरतला चला गया। उसके बाद साहब मुझे ललक लगी, मेरा भतीजा, ये सुमन भी मेरी भतीजी, मैंने हेमंत से कहा वो हेमंत भाई अपन बहुत पीछे चल रहे हैं एजुकेशन में, और वहाँ एक शिक्षा का मसीहा मिला है मुझे। बोलो भाई कहाँ? मैंने कहा SIKAR. बोले क्या? मैंने कहा उनका नाम है श्रवण चौधरी और उनको दुनिया बोस के नाम से, मैं पूछता हूँ जो लोग नाम नहीं लेते हैं बोस, तो मैंने कहा, बोले भाई उसमें हाँ, मैंने कहा है। मेरा भतीजा गया रोहित, वो आईआईटी बीएचयू।
क्या बात।
अब उसके बाद नेक्स्ट साहब उस, इस मतलब ऐसा कोई सत्र नहीं गया कि मेरे ब्रदर इन लॉ का लड़का जो एमबीबीएस करके आया वो भी CLC SIKAR से, इंदौर से एमबीबीएस। उसके बाद मेरी बेटी ने पूरे राजस्थान में सुमन ने नाम कर दिया किस संस्था से? CLC से। उसके बाद साहब मेरे दो बच्चे, मेरी भतीजी नीतू और मेरा खुद का लड़का अमन। मेरी भतीजी आरएनटी उदयपुर में है, नीतू बोस 2020 में एमबीबीएस कर रही है, लड़का जो है जेएमसी झालावाड़। और फिर उसके बाद मेरा एक भतीजा हेमंत जी का, वो एनआईटी पटना, यानी मनीष सॉरी।
मनीष,
अब हमने सात बच्चे भेजे साहब, हंड्रेड परसेंट सफलता है ना।
दीपिका भी है, दीप मनीष के बड़े वो बीकानेर है,
दीपिका बीकानेर एसएमएस, यानी सात बच्चे मेरे परिवार के गए और वहाँ सफलता मिली। उसका राज सर मैंने जो देखा, मैं दूर से रहता था, इतना मेरा थोड़ा शर्मीलापन था। जब बॉस असेंबली लेते थे तो मैं पीछे खड़ा हो जाता, जब भी जाता, मैं कभी बॉस से ज़्यादा बार रूबरू नहीं हुआ हूँ। लेकिन मैंने देखा कि हे भगवान, इस दुनिया में इतना मोटिवेटर, ऐसा प्रेरणादायक मैंने नहीं देखा। जैसे बच्चा निर्जीव हो जाता है ना, उसमें जान डालने का काम करता है, तो वो है श्रवण चौधरी, जिनको बोस के नाम से जानती है जनता। दूसरी चीज सर, मैंने वहाँ जो CLC की नोट की, सर हम जब आपको बच्चे सौंप के आ जाते हैं तो आप उनको अकेला नहीं छोड़ते। उसकी मिसाल थी रात्रि के कैंप। जैसे ही बच्चे खाना वगैरह खा के साढ़े आठ बजे नौ बजे फ्री हो जाते, बच्चे सारे कैंप में जाते और जिस इतनी बड़ी इंस्टीट्यूट का डायरेक्टर रात के डेढ़ बजे तक उन बच्चों को, एक एक बच्चे को कैमरे से नजर रख रहा है। और बेटी, मेरी बेटी जो नीतू थी, मैंने बाद में रूम लिया, थोड़ी सी उसको स्वास्थ्य की प्रॉब्लम थी। धन्य हो CLC को कि उन बच्चियों को रात को डेढ़ बजे भी सुरक्षित रूम पे छोड़ा जाता था। ये CLC की खासियत थी साहब। और मेरा तो व्यक्तिगत ये है कि शिक्षा के क्षेत्र में होंगी बड़ी इंस्टीट्यूट में किसी की बुराई नहीं करता, लेकिन फैकल्टियों से बढ़िया जो सबसे बड़ा काम लगा, एक इंडिविजुअल साहब मीटिंग, मैंने बच्चों से पूछा कहाँ जा रहे हो छः बजे उठ के, बोलो बॉस ने बुलाया है। संडे को बॉस क्या करेंगे, आज तो क्लास ऑफ है। प्रत्येक बच्चे को जानना और रूम पे बुला के मैंने कहा बेटा क्या, बोलो सर ने काजू कतली खिलाई है, हमसे प्रॉब्लम पूछिए। इंडिविजुअल कौन इतनी बीस बीस तीस तीस हजार की भीड़ में कौन ध्यान रखता है ऐसे बच्चों का? वो संस्था केवल एक है, CLC SIKar. तो मेरा तो
आपको दोस्तों के बच्चे सिलेक्ट हुए उनके नाम भी कोट करें।
बिल्कुल, मेरे एक साथी थे सुधीर कौशिक, जो नर्सिंग कंपाउंडर है, मेल नर्स सेकंड, उनकी बेटी सुकृति कौशिक, जिसको मैंने CLC हॉस्टल में रखा था, साथी के मैंने उसको भेजा और वो आजकल जीएमसी भरतपुर। और अतिशयोक्ति नहीं बॉस, आपने उस बच्चे को इतना तराश दिया, छोटी कॉलेज नहीं, वो आपका नाम करेगी। R U S S university की सेकंड रैंक कर रहे हो इस बार,
जाना बच्चे जानता हूँ बच्चों बच्चे बच्चे।
है ना। और ये मेरी बेटी साहब लेडी होर्डिंग में नाम करी रही है, इलाके का नाम कर रही है। फिर सनोवर जी एक मेरे साथी हैं गुरुजी, उनकी बेटी भी, पापा पीछे बैठे हैं,
सर आप खड़े हो, एक एक बार खड़े हो, कैमरा वहाँ ले सर पे ले जाए। हाँ
है ना, सनोवर के पापा भी बैठे हैं। अभी एक घनश्याम जी शायद इनका भतीजा भी है, मातौर से मामचंद जी की बेटी है, जिंदोली से ईसा डागुर है। यानी जो मेरे मैंने वहां भेजे तीस पैंतीस बच्चे, अब आप ताज्जुब करोगे पैंतीस में से जहां सफलता करे सो अट्ठाईस बच्चे हो जाएं या तीस बच्चे हो जाएं, तो इससे बड़ी बात क्या होगी। तो सीधा सट है कि बॉस मैं तो धन्यवाद दूंगा आपको इस चीज़ का कि गरीबों के घर में जो आपने लिख रखा है ना वहाँ, वास्तव में गरीबों के घर में आपने दीपक जला दिए। ये सत्यता है, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है, मैं कोई झूठी प्रशंसा नहीं कर रहा हूँ।
मतलब आप वास्तव में गरीबों के मसीहा हैं।
आपने करीब 35 बच्चे लगभग भेजे, उनमें 25 प्लस बेटा बेटी सेलेक्ट होकर आया है।
जी सर।
दोस्तों आईटी एनआईटी मेडिकल में आप 35 में से 25 सिलेक्शन दे रहे हैं, दोस्तों के, परिवार के, मित्रों के, जानकारों के। तो ऐसे लोगों की जो दुआएं हैं, इनका जो विश्वास है, ये सब CLC को जिंदा रखता है। उसी की देन है कि पिछले 26 साल से हम लोग हमारे काम को बहुत प्रोग्रेसिव मूड में कर रहे हैं। एक को लाइन गार्जियंस के नाम, अभिभावकों को एक लाइन आप क्या कहना चाहेंगे? एक लाइन कोई।
मैं तो अभिभावक से ये निवेदन करूंगा कि जिनके बच्चों में थोड़ा बहुत भी टैलेंट है, डरने की जरूरत तो नहीं है कि मेरे बच्चे को पचानवे परसेंट अबव नहीं। मैंने जब शुरू में गया 2012 को, वो भी वृत्तांत बता दूं बॉस एक मिनट के लिए कि एक लड़के का हमारा फोटो लगा था, उसकी टेंथ में मात्र 54% थी और वो है जी, और वो 100 रैंकर में था आईआईटीएन में।
आमिर खान, आमिर खान।
तो उस बच्चे को जब बॉस ने तराश दिया, तो मेरा विशेष निवेदन है, अगर थोड़ा बहुत भी टैलेंट है हमारे बच्चे में तो निसंकोच निसंदेह श्रवण जी को बच्चे सौंपे आए, 100% सफलता मिलेगी। ये मेरी आत्मा और आपका विश्वास।
थैंक यू राजवीर जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।